Hello जी, hello, good morning, Radhe Radhe, जय श्री कृष्णा। कैसे हो आप सब? I hope सब अच्छे होंगे, सब भले चंगे होंगे, अपने अपने घर में सब मस्त होंगे और अपने अपने काम काज में सब व्यस्त होंगे। और आपकी ये ज्योति भी बहुत ही व्यस्त चल रही है अभी। और मेरे दिन की शुरुआत आज की तो हो गई है आप लोगों के साथ। और आज वार है संडे और मैं नहा धो ली हूँ और आ गई हूँ ऊपर। यहाँ जब हम कल शाम को मस्ती कर रहे थे किट्टू और मैं, तो यहाँ खूब सारा मतलब भंगार का सामान इकट्ठा हो गया था। तो उसके बाद में फिर हस्बैंड जी आए और सामान सारा मतलब जो देना था वो दे दिया और जो रखना था वो रख लिया, लेकिन छत पे बिखेरा ऐसा ही छोड़ के चले गए थे। तो जब मैं सुबह यहाँ जल वल चढ़ाने आई और थोड़ा बहुत कपड़ा भी हाथ से धो के आई तो यहाँ देखा तो छत पे मेरा <laughs> ऐसा हाल पड़ा था, तो मेरा देख के ही दिमाग ख़राब हो गया। तो मैंने तो पहले जल चढ़ाया और अब ये मतलब जो भी इन्होंने बिखेरा कर रखा है, क्योंकि बच्चे हैं कभी भी लेके ऊपर आने का काम तो पड़ ही जाता है, तो इसी वजह से मुझे ना एक डेढ़ घंटा लगा और ये साफ़ सफाई करी मैंने। उनका तो काम है बस सामान जो उनको देना था दे दिया और ऐसे ही उन्होंने छत पर ऐसे ही छोड़ दिया, लेकिन अब अपन तो ऐसा नहीं छोड़ सकते हैं, तो इसी वजह से मैंने यहाँ साफ़ सफाई करी सुबह सुबह। और इसी साफ़ सफाई की वजह से मुझे आज खाने में इतना लेट हो गया, खाना बनाने में, मतलब कि मैं आपको क्या बताऊं, आपको आगे आगे व्लॉग में पता चल ही जाएगा कंटिन्यू व्लॉग में। और मेरा वीडियो आप पूरा ज़रूर देखें और मुझे एक प्यारा सा कमेंट भी ज़रूर करें। <clears throat> और यहाँ आ गई हूँ मैं अपन, मतलब बाहर तो हो गया छत का काम, तो अब देख लेते हैं घर का काम। तो यहाँ मैंने पहले बिस्तर की घड़ी वड़ी करी और यहाँ मैं लगाऊंगी झाड़ू पोछा। और किट्टू तो मेरे पास में ही खेल रहा है, चेरी नीचे है, चेरी को मैं नीचे देके आ गई हूँ क्योंकि वो है ना मुझे <laughs> परेशान बहुत करता है, तो इसी वजह से मैं उसको उसके पापा के पास छोड़ आई हूँ। और वैसे है ना यहाँ थोड़ी थोड़ी सर्दी पड़ने लगी है, तो थोड़ा सर्दी का मौसम हो गया तो अब थोड़ी लेट नींद खुलती है, मतलब पता नहीं क्या हो गया है। पहले तो मैं जल्दी उठ जाती थी, समथिंग साढ़े पाँच पौने छः बजे तो उठ जाती थी, लेकिन अब तो सात बजे उठना होता है। सात में पाँच मिनट कम रहते हैं ना फिर उठती हूँ, या फिर सात बज के पाँच दस मिनट हो जाते हैं उसके बाद उठती हूँ। तो इसी वजह से मैं बहुत लेट हो गई हूँ अब खाने में। और यहाँ हो गया मेरा क्लीन। राधे राधे। <laughs> पता नहीं मेरे साथ क्या है, था मोबाइल चालू करके ही राधे राधे बोलना स्टार्ट हो जाती हूँ मैं। यहाँ हो गया है मेरा क्लीन क्लब। अब निकालती हूँ मैं, मतलब नीचे चलते हैं क्योंकि नीचे करना है झाड़ू पोछा। अब अच्छा ये सोई गयो कि यहाँ छो गया छो गया। रोज रोज यो कई कई सिस्टम करे, रोज रोज कई कई सिस्टम करया करो थे नी।
पंद्रह किलो
किलो।
आटा आटा में क्या मिस्टेक नहीं है? अरे बाट ला के रख लो। क्या? आटा चालू पड़ा बाट मोबाइल में सेटिंग करी रही मोबाइल ही रखता हूँ मैं तो हाथ में जेब में पड़ा रहता हूँ। मोबाइल ही जेब में पड़ा रहता है।
कल भी भंगार दिया और आज भी दिया, पता नहीं इन्होंने क्या क्या रोज़ रोज़ यही करते रहते हैं। भंगार तो दे ही रहे थे, फिर मैंने उनको बोला जाओ सब्ज़ी लेके आओ पहले, क्योंकि दो तीन दिन से सब्ज़ी नहीं लाए घर पर, तो सारी सब्जियाँ ख़त्म हो गई है। तो पहले मैंने उनसे सब्ज़ी मंगाई, तो सब्ज़ी तो बहुत सारी लाए, लेकिन शक्करकंद भी लेके आए। तो मैंने इनको मतलब <laughs> मैंने बोल सोचा कि आज संडे है तो किट्टू भी थोड़ा बहुत खा ही लेगा और उनको भी बुला के खिला दूँगी। तो आज मैं बना रही हूँ शक्करकंद नाश्ते में। तो शक्करकंद में है ना पानी में नहीं उबाल के हूँ, ऐसे बनाती हूँ। घी डाल दिया उसमें थोड़ा सा और इनको धो धा के गट्टे कर दिए, मतलब छोटे छोटे, और इनको बिना सीटी से ढक्कन लगा दिया और समथिंग पाँच से छः सात मिनट तक पकने दिया। और बीच बीच में आके मैं इनको ऐसे हिलाती गई ताकि ये अच्छे से बन जाए। और एक दो बार है ना मैंने एक बार ढक्कन खोल के देखा था तो ये पके नहीं थे ना, तो मैंने इसमें थोड़ा सा एक पानी का छींटा भी दिया था ताकि ये चिपके ना। और इनको हिलाना बहुत ज़रूरी हाँ, लेकिन ये लगते बहुत ही टेस्टी क्योंकि इनमें घी का फ्लेवर आ जाता है। ऐसे अगर अपन पानी में उबाल के खाओ ना तो ऐसे अच्छे नहीं लगते हैं। और आ जाइए थोड़ा सा घी भी डाल देते हैं ऊपर से इंजॉय करने के लिए। ले आकाश पीसा मक्की
क्या
पीस के दो, मैं रोटी बनाऊँ।
ये ना वो साफ करेंगे।
अरे तो मेरे को तो अब रोटी बनानी है ना, अभी चाहिए।
अभी वो है वही वाला।
और सब्जी में वो लेके आए थे आलू मटर, पहली बार मटर ले आए थे इस सीज़न की, तो मेरी तो फेवरेट है भाई आलू मटर टमाटर की सब्ज़ी। तो मैंने तो पहले ही सोच लिया था कि आज तो मैं सब्ज़ी में यही बनाऊंगी। तो शक्करकंद के बाद मैंने वो आलू भी उबलने के लिए रख ही दिए थे और मक्की का आटा नहीं था, तो वही मैं बाहर गई थी, पास में ये चक्की जस्ट पास में ही, हमें कहीं जाना नहीं पड़ता है। तो यहाँ बना रही हूँ मैं आलू मटर की सब्ज़ी। इस सीज़न की पहली सब्ज़ी है मतलब ये मटर की, पता नहीं क्या पचास रुपये की आधा किलो, हाँ पता नहीं शायद इतनी महंगी लाए होंगे वो। और मैं सिंपल सी बनाती हूँ लेकिन बहुत ही टेस्टी बनती है, बहुत ही टेस्टी बनती है। पहले मतलब प्याज नहीं डाला है मैंने, ऐसे लहसुन प्याज थोड़ा सा कड़ी डाल के लहसुन प्याज डाल दिया, लहसुन मिर्ची मतलब सॉरी, और मटर डाल के भून लिया और टमाटर डाल दिया। टमाटर सर थोड़े से अधकचले हो गए और उसके बाद अपन जो मसाला नॉर्मल जो हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, मिर्ची, नमक वही डाल के मसाला बन गया। और अब डाल देते हैं अपन ये आलू और आलू का पानी। देखिए दिखने में कितनी शानदार लग रही है ना। और इस सीज़न की ये पहली बार ही है शायद मटर, हाँ शायद नहीं, हाँ हंड्रेड परसेंट इस सीज़न की तो ये पहली बार ही है। यहाँ सब्जी मेरी हो गई रेडी। माला माला ये खे-, ये रो रहा था ना, इसको दे दी थी मैंने, तो अभी माला और टाइम साढ़े बारह बज गए, अभी आपको दिखाते हैं। ये देखिए और अभी तक दोनों बच्चों को नहलाया नहीं है। आज संडे है, संडे के दिन हालत हो रही है खराब। चुप चुप। और ये तो रोने में ही बिजी है सुबह से ही, और किट्टू बाहर खेलने में बिजी है। तो पहले उसको बुला के पहले इन दोनों को नहलाऊंगी, उसके बाद रोटियां बनाऊंगी आज। आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ, क्या बुला रहा तू उनको? आ जाओ आ जाओ आ जाओ। लेट इतना हो गई, रोज़ तो इनको नहलाने का टाइम ग्यारह सवा ग्यारह है, लेकिन आज इतना लेट हो गई तो ऐसे ही चिल्ला चोट कर रहे थे। तो पहले मैंने इन दोनों को नहला दिया। अभी खाना बनाना है, लेकिन पहले इन दोनों को नहला दिया है। नहलाने धुलाने के बाद दोनों को ही सुला दिया मैंने। तो ये कितना प्यारा लग रहा था, इसीलिए मैंने थोड़ी सी वीडियो बना दी उसकी। बच्चे नहलाने के बाद प्यारे ही लगते हैं, किसी के भी हो भले। और वापस से आ जाते हैं अपन किचन में, और यहाँ बना रही हूँ मैं मक्की की रोटी। तो मुझे किसी ने कमेंट भी किया था, दीदी आपने कैसे बनाई रोटी, तो इसीलिए मैं आपको ये पूरी डिटेल में बता रही हूँ। तो आप देख लीजिए, मुझे वापस से बोलोगे कि मुझे समझ में नहीं आया। <clears throat> ये देखिए, यहाँ मतलब लोई बना के थोड़ा सा थाल में आटा डाल के और ऊपर हथेली पे थोड़ा थोड़ा आटा लगा के ऐसे गोल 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 दबाते जाओ और इसको रोटी को घुमाते जाओ। बहुत ही इजी तरीके से बन जाती है, कोई झंझट नहीं है, कोई पड़पंच नहीं है। हाथ में बनाने में थोड़ी दिक्कत आती है, लेकिन इस तरह के बनाने में कोई दिक्कत नहीं आती है और बहुत ही मतलब शानदार तरीके से बन जाती है। मैं तो मैं तो हमेशा ऐसे ही बनाती हूँ जब कभी भी खाने का मन होता है। और हस्बैंड जी तीन चार बार आ गए कि भूख लगी है, भूख लगी है खाना की, क्योंकि आज रोज़ हम सवा ग्यारह तक तो खाना खा ही लेते हैं, तो आज है ना साढ़े बारह एक बज गए और वो आ भी गए हैं, तो मैं उनको भी दे रही हूँ साथ ही साथ में खाना। और यहाँ बन रही है मक्की की रोटी, लेकिन वो बोल रहे हैं कि नहीं पहले बना लें फिर अपन साथ में ही खाएंगे, लेकिन मैं उनको बोल रही हूँ कि नहीं आप खा लो। तो फिर मैंने बहुत ज़िद की, तो उसके बाद ये हाथ धो के <laughs> आ गए हैं खाना खाने के लिए। और यहाँ मतलब वो कुछ बोल भी रहे थे मुझसे शॉपिंग के बारे में कि थोड़ी बहुत और जो शॉपिंग है तो वो चलेंगे कल या परसों। तो मैं उनको यही बोल रही हूँ <coughs> कि हाँ अभी नहीं, एक दो दिन बाद चलेंगे, क्योंकि अभी बहुत सारे पैसे खर्च हो गए हैं, तो पहले थोड़े दिन दुकान में मैनेज कर लो, मतलब कमा लो, फिर चलेंगे उड़ाने के लिए। <laughs> तो वही डिस्कस चल रहा था हमारे। और यहाँ खड़े खड़े ही बात बातें भी हो रही है और खाना भी मतलब खवाया जा रहा है इनको। तो ये बोल रहे हैं बहुत टेस्टी सब्जी बनी है, लेकिन अभी तक तो मैंने नहीं खाया है अभी। और ये खा के चले गए थे, अब खा लेते हैं हम, यानी कि आप और मैं। <laughs> मतलब मैं खा लेती हूँ, आप दर्शन कर लीजिए बस। डेढ़ बज गए और अब खाऊंगी मैं खाना। डेढ़ बज गए, भूख से पता नहीं आज इतना लेट क्यों हो गया।
अब खाऊंगी, आ जाओ खाना खाने के लिए। तो बच्चे देखो, बच्चे तो मौज आनंद में दिन निकाल रहे हैं और अब मैं खा रही हूँ खाना डेढ़ बजे। और इस वीडियो को यहीं करूँगी एंड, क्योंकि घर पर आने वाले हैं कोई मेहमान। तो वीडियो आपको कैसी लगी मुझे ज़रूर बताना, और अगर आप मेरे चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि ऐसी ही वीडियो न्यू न्यू आप तक सबसे पहले पहुंच सके। और मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। और ये बता रही हूँ सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बनी है, आ जाओ आप सब भी।